हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 21 अक्टूबर से लेकर 27 अक्टूबर तक की आपकी Tarot Readings हैं, tarotpredictions हैं। और इस वीडियो में ना केवल आप कमिंग वीक में आपका प्रोफेशनल फ्रंट कैसा रहेगा, पर्सनल फ्रंट कैसा रहेगा उसके बारे में जानेंगे, बल्कि आप ये भी जानेंगे कि क्या आपके लिए लकी कलर होगा, क्या आपके लिए सिग्निफिकेंट डे होगा। और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है two of cups. Two of cups का कार्ड कहीं Tarot में लव, केयर, प्यार, मोहब्बत, सपोर्टिव, कोऑपरेटिव एनर्जीज की बात करता है और कुछ ऐसा ही ओवरऑल के लिए देखें तो आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, लेकिन ब्रॉडर लेवल के लिए देखें या तो जो लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, आप उनसे ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं, आपकी उनसे ज़्यादा बातचीत हो रही है, किसी भी लेवल पे ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग हो रही है। कभी-कभी होता है ना, हम अपने ऑफिस की या वर्क फ्रंट की मीटिंग्स किसी you know खाने पीने वाली जगह में करते हैं, हम साथ-साथ डिनर कर रहे होते हैं, लंच कर रहे होते हैं, कॉफ़ी पी रहे होते हैं और काम भी कर रहे होते हैं। तो कुछ के लिए लिटरली ऐसा रह सकता है, कुछ के लिए हो सकता है कोई आपकी लाइफ में, आपके प्रोफेशनल फ्रेंड में इनफैक्ट मैं कहूँगी आ रहा है, जिसकी वजह से कहीं एक हैप्पीनेस, जॉय या फिर किसी भी लेवल पे सपोर्ट आपको मिल रहा है। कुछ के लिए हो सकता है पीछे किसी भी वर्क फ्रंट में इंसान के साथ इश्यूज, मसले चल रहे थे, वो रिजॉल्व हो रहे हैं। ओवरऑल देखिए मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से ज़्यादा जो कनेक्शंस होते हैं, जो रिलेशनशिप्स होते हैं, उनको आप ज़्यादा अहमियत देते हुए, उनको ज़्यादा इंजॉय करते हुए दिख रहे हैं। ऑल इन ऑल ये हफ्ता प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए ईगो का कार्ड है, तो बहुत ही क्लियरली ये कार्ड कन्वे कर रहा है कि ईगो की वजह से इश्यूज, मसले हो सकते हैं। फिर से मैं कहूँगी जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई खास रिश्ता है या फिर ओवरऑल ही रिलेशनशिप्स में या तो आप थोड़े से ईगोइस्टिक हो रहे हैं, अपने तरीके से चीज़ों को करना चाह रहे हैं, थोड़े कंट्रोलिंग डोमिनेटिंग हो रहे हैं, या फिर कोई इंसान है आपके पर्सनल फ्रंट में जिनकी ऐसी एनर्जीज है, यानी कि वो कंट्रोलिंग डोमिनेटिंग हो रहे हैं, थोड़ा सा अपने तरीके से चीज़ों को करना चाह रहे हैं।
ये तो देखिए रिलेशनशिप और कनेक्शंस के पॉइंट ऑफ व्यू से हो गया। और ये कार्ड ये भी कहता है कि कोई नॉन लिविंग थिंग भी हो सकती है या फिर लिविंग थिंग भी हो सकती है। जैसे कि अभी मैंने आपको बताया कोई रिश्ता हो सकता है जिसको लेके बड़े ऑब्सेसिव हो रहे हैं, बड़े पॉजेसिव हो रहे हैं। इस वीक पर्सनल फ्रंट में आपको ऐसा लग सकता है भाई ये तो मुझे चाहिए ही चाहिए, ये तो मुझे करना ही करना है। थोड़ी ज़िद वाली, थोड़ी एक स्टबन वाली, थोड़ी एक रिजिड फिक्सेटेड वाली एनर्जीज रह सकती हैं। और जब भी, भी एरीज हम ऐसी एनर्जीज में होते हैं ना, तो हमें एक पॉजिटिव आउटकम नहीं मिलता है। तो इस वीक पर्सनल फ्रंट के लिए खासकर आपके लिए मैसेज रहेगा कि आप अपना कर्म करें, लेकिन आउटकम से अटैच ना हो। आप जितना सरेंडर मोड में रहेंगे, जितना एक यूनिवर्स पे फेथ करते हुए चीज़ों को डील करेंगे, उतना पर्सनल फ्रंट में आप इस वीक को बेहतर करेंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Gemini साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था एरीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखिए कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सिक्स ऑफ सोर्ड्स। और ये कार्ड कहता है कि इस वीक किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके के चेंजेस रह सकते हैं। इनफैक्ट मैं कहूँगी एक ट्रांजिशन वाला फेज़ रह रहा है जहाँ पे एक चीज़ को आप छोड़ रहे हैं और जहाँ पर आप जाना चाहते हैं वहाँ आप गए नहीं हैं, या फिर मैं कहूँगी पहुँचे नहीं हैं। इन बिटवीन का जो एक टाइम पीरियड होता है वो रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। इनफैक्ट मैं कहूँगी सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। सबसे पहली चीज़ कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर करना चाह रहे हैं, या फिर पीछे किसी भी चीज़ में बहुत अटका हुआ महसूस कर रहे थे, तो इस वीक आप उसमें से निकलते हुए दिख रहे हैं। अब कितनी बारी होता है ना कि मन में इमोशनली मेंटली कोई बात अटक गई, निकल ही नहीं रही, तो इस वीक फिर से मैं कहूँगी उसमें से भी हो सकता है आप निकल रहे हैं, या फिर सिचुएशन सर्कमस्टांसेस में अटका हुआ महसूस कर रहे थे तो उसमें से भी बाहर निकल सकते हैं। और जैसे कि सबसे पहले मैंने आपको बताया कि किसी भी तरीके के चेंजेस रह सकते हैं और इनफैक्ट ये कार्ड मूवमेंट की भी बात करता है, तो आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है, ये भी हो सकता है कि पीछे कोई चीज़ आपको बॉदर कर रही थी, आप उसमें से कहीं आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। अभी आगे का नहीं समझ में आ रहा कि कहाँ पहुँचेंगे, कहाँ जाएंगे, बट ये परेशानी वाली जो चीज़ थी उससे कहीं फिर से मैं कहूँगी आगे बढ़ रहे हैं। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ये वीक ठीक ठाक जाता हुआ दिख रहा है। And again movement, changes, shift इस वीक रह सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द वर्ल्ड का कार्ड है। सबसे पहली चीज़ ये कार्ड कहता है कि आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड कोई एक्टिविटी, कोई चीज़, कोई बात रह सकती है। फिर से सबके लिए डिफर करेगा। एग्जाम्पल के तौर पे या तो कोई आपके you know loved one out of the country रह रहे हैं, उनके साथ आपकी ज़्यादा इंटरेक्शन, ज़्यादा बातचीत हो रही है, या फिर आप out of the country travel करना चाह रहे हैं, अगेन जो दो चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा सबके लिए डिफर करेगा। और दूसरी चीज़ ये कार्ड कहता है कि किसी भी चीज़ पे अगर आप बहुत टाइम से काम कर रहे थे तो वो कहीं कंप्लीट होती हुई दिख रही है, या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि कोई एक फेज़ कंप्लीट हो रहा है, नया फेज़ शुरू हो रहा है। इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो किसी भी लेवल पे एंडिंग बिगनिंग रहती हुई दिख रही है और कहीं ये एंडिंग बिगनिंग पॉजिटिव ही रहती हुई दिख रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि फिज़िकल एक्टिविटी ज़्यादा हो रही है, आप you know exercise या किसी भी फॉर्म के, अगेन मैं कहूँगी फिज़िकल एक्टिविटी में खुद को इन्वॉल्व कर रहे हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आपको बहुत अप्रिसिएशन, रिकग्निशन अपने आसपास के माहौल से मिलती हुई दिख रही है। All in all personal front काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए एक्वेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue and indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Gemini आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फोर ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक किसी बात को लेकर या फिर बिना बात के मन थोड़ा सा बुझा बुझा है। होता है ना कभी कभी कि हमारा किसी भी चीज़ में मन नहीं लगता है, कोई भी काम करने के लिए वो मोटिवेशन, वो एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट नहीं होती है। कोई हमसे पूछता है कि क्या हुआ भाई, क्यों इतने बुझे बुझे लग रहे हो, हम उनको कहते हैं यार पता ही नहीं रीज़न क्या है। तो कुछ ऐसी सी एनर्जीज रह सकती हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि आपने पीछे कोई अपॉर्चुनिटी मिस करी, आप इतना उसके बारे में सोच रहे हैं कि करंट जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं ना तो आप उनको देख पा रहे हैं ना ही उनको समझ पा रहे हैं। तो देखिए ये एक विशियस सा सर्कल होता है, पीछे कुछ हमारे हिसाब से नहीं हुआ, उसको लेकर हम इतने बुझे बुझे हैं कि अभी जो अच्छी चीज़ें हैं उनको नहीं देख पा रहे हैं, उनको नहीं अवेल कर पा रहे हैं। और फिर you know आगे चल के जब हमें एहसास होगा कि भाई हमने फिर से अपॉर्चुनिटी मिस करी, फिर हम परेशान होंगे और इसी विशियस सर्कल में हम घूमते रहते हैं। तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होगा जेमिनीज कि आप अपने आप को इस विशियस सर्कल से निकालें। जो हो गया वो हो गया, आप जो मर्जी करें, पास्ट में जो चला गया उसको नहीं ला सकते हैं। All you can do is कि अभी क्या आपके पास अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, अच्छी चीज़ें हैं, आप उनको रिकॉग्नाइज करें, अवेल करें और कैसे आप you know इन्हीं चीज़ों को अवेल करके अपना फ्यूचर बेहतर कर सकते हैं उस पर फोकस करें। और दूसरी चीज़, कुछ ऐसा ज़रूर आपने करना है जिससे कि एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट, मोटिवेशन आपका जो भी गोल है उसके लिए वापस आए। यकीन मानिए ये तीनों ही चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं अपने गोल को अचीव करने के लिए, तो इस पे ज़रूर वर्क करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि माहौल कुछ बहुत ग्रेट नहीं रहता हुआ दिख रहा है। या तो कोई इंसान हो सकते हैं जिनके इंटेंशंस, मोटिव्स ठीक नहीं हैं, या फिर से मैं कहूँगी सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस हो सकते हैं जो कि इतने फेवरेबल, इतने कंड्यूसिव नहीं हैं जो भी आप करना चाहते हैं उसके लिए।
तो देखिए दोनों ही फ्रंट्स बहुत ग्रेट नहीं जा रहे हैं, but there is some difference. Professional front में ये आप ही की एनर्जीज हैं, यानी कि आप थोड़ा सा भी वर्क करेंगे तो आप चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं। प्रोफेशनल फ्रंट के, सॉरी, पर्सनल फ्रंट के लिए आपके लिए गाइडेंस होगी कि आप किसी भी चीज़ में उलझे ना। कोई भी काम में अगर आपको एक लगे कि भाई चीज़ें ठीक नहीं लग रही हैं, डाइसी है, आप उलझ सकते हैं, आप अटक सकते हैं, उसको आपने अवॉइड करना है। क्योंकि इस वीक पर्सनल फ्रंट में आपको ऐसा लग सकता है कि भाई ये ना मेरे साथ फेयर नहीं हो रहा है, मैं शायद ज़्यादा डिज़र्व करता हूँ, ज़्यादा डिज़र्व करती हूँ और मैंने सबके साथ अच्छा किया लेकिन कोई मेरे लिए नहीं इतना अच्छा सोच रहा है। तो इस तरीके के थॉट्स आपको आ सकते हैं based on whatever is happening in your personal front. तो देखिए ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की एनर्जीज हैं, तो परेशान नहीं होना है। बट येस, जब ये थॉट्स आते हैं आपने अपने आप को करेक्ट करना है, आपने बोलना है कि कोई नहीं यार, कभी-कभी होता है लाइफ में ऐसे, हमेशा ही हमारे हिसाब से नहीं होती, हमेशा ही हम सामने वाले के लिए करें और सामने वाला रिकॉग्नाइज करके हमें you know वापसी वैसी ही एनर्जी दे या वैसा ही रिस्पॉन्स दे, ये पॉसिबल नहीं है। और कोई बात नहीं, हमने किया, उनकी तरफ से नहीं आ रहा है तो it's fine, और आगे से हमने इससे लर्निंग लेनी है, इससे लेसन लेना है और हमने ओवर किसी से नहीं करना। ये सिर्फ और सिर्फ मैं एक एग्जांपल दे रही हूँ आपको कुछ के लिए, क्योंकि रिलेशनशिप से रिलेटेड ऐसी एनर्जीज हो सकती हैं और कुछ के लिए जैसे मैंने अभी बताया सर्कमस्टांसेस सिचुएशंस हो सकते हैं। तो ओवरऑल आपको ऐसे लग सकता है भाई चीज़ें अनफेयर हो रही हैं, ये जो हो रहा है ये ठीक नहीं है मेरे साथ। और फिर से मैं कहूँगी वीकली रीडिंग है तो बहुत हल्के फुल्के लेवल पे ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं, इक्का दुक्का के लिए डिफर करेगा। तो इस वीक फिर से किसी भी ऐसी चीज़ में जहाँ पे आपको थोड़ा सा भी डाउट हो, अपने आप को ना आप इन्वॉल्व करें, थोड़ा सा विड्रॉ करेंगे, थोड़ी सी बैक सीट लेंगे तो इस वीक को पर्सनल फ्रंट में भी आप बेहतर कर पाएंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए चिरियन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है पेज ऑफ कप्स। और ये कार्ड सबसे पहली चीज़ कहता है कि किसी न्यूज़, ईमेल, मैसेज का अगर आप वेट कर रहे हैं इस वीक मिल सकता है। और ये न्यूज़, मैसेज, ईमेल आपको किसी लेवल पे एक हैप्पीनेस, जॉय देता हुआ दिख रहा है। और इस वीक कहीं मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से ज़्यादा आप जो भी रिलेशनशिप्स होते हैं वर्क फ्रंट में, कनेक्शंस होते हैं, उनको ज़्यादा अहमियत देते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि कोई इंसान आपकी लाइफ में आ रहा है या फिर किसी पुराने इंसान से आप कनेक्ट कर रहे हैं जिसकी वजह से एक हैप्पीनेस, जॉय रहती हुई दिख रही है। और देखिए मेजर लेवल पे हैप्पीनेस, जॉय नहीं रहेगी, You know एक बिगनिंग ऑफ फीलिंग गुड हो सकता है बहुत टाइम से आप बहुत ग्रेट नहीं फील कर रहे थे अपने प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड, और इस वीक कहीं फिर से कहूँगी एक हैप्पीनेस जॉय आप महसूस कर रहे हैं। जो भी आपका गोल है, मकसद है, हो सकता है उसकी तरफ आप पहला कदम रख रहे हैं या फिर कुछ इनिशिएटिव, कुछ एक्शन आपने लिए हैं जो एक हैप्पीनेस जॉय दे रहे हैं। लेकिन देखिए थोड़ा सा ये कार्ड कहता है कि आप किसी भी चीज़ को लेकर ओवर इमोशनल ना हो, ओवर सेंटिमेंटल ना हो, ओवर अटैच ना हो, क्योंकि अगर ऐसा आपने किया तो आप परेशान हो सकते हैं। और अगर आपको लगे कि आप इमेच्योरिटी से चीज़ों को डील कर रहे हैं तो उसको भी ज़रूर आप चेक करके करेक्ट करें। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आपके वर्क फ्रंट में कोई इमेच्योर इंसान है जिनके साथ आपकी ज़्यादा इंटरेक्शन, बातचीत हो रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द स्टार का कार्ड है। क्या बात है कैंसेरियंस, पूरा ही हफ्ता काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। स्टार का कार्ड कहीं you know एक क्लैरिटी चीज़ों को लेकर आने की बात करता है, कहीं बहुत एक पॉजिटिविटी महसूस करने की बात करता है। एंड कहीं ये कार्ड ये भी कहता है कि पीछे अगर आप डायरेक्शनलेस महसूस कर रहे थे, थोड़ा सा किसी चीज़ को लेकर नाउमीद हो रहे थे, मायूस हो रहे थे, तो इन चीज़ों से आप बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं, एक उम्मीद जागती हुई दिख रही है, चीज़ों को लेकर होपफुल होते हुए दिख रहे हैं। एंड ये भी हो सकता है कि आपको बहुत एक अप्रिसिएशन, रिकग्निशन आपके लव्ड वंस, क्लोज वंस से मिलता हुआ दिख रहा है, आप लाइमलाइट में रहते हुए दिख रहे हैं। लेकिन अगर आपको लगे कि आप ओवर गिविंग हो रहे हैं तो इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। इनफैक्ट मैं कहूँगी कि एक बैलेंस इस चीज़ में आप ज़रूर मेंटेन करें। ओवरऑल ये पूरा ही हफ्ता काफ़ी अच्छा जा रहा है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए सैटर्न ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of beige and brown इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है रिलीज़। और देखिए इसके लिटरल मीनिंग को देखें तो ये कहता है कि किसी भी चीज़ को पीछे आपने बड़ा टाइटली पकड़ कर रखा हुआ था। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि इस चीज़ को आप इस वीक रिलीज़ करें। अब देखिए ये सबके लिए डिफ़र करेगा। कुछ के लिए हो सकता है आपने किसी आइडिया को बहुत टाइटली पकड़ा हुआ था, आप शेयर नहीं कर रहे थे। कुछ के लिए हो सकता है किसी इंसान की किसी बात को बहुत टाइटली पकड़ा हुआ था। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी चीज़ को एंड करने की ज़रूरत थी, एक नई बिगनिंग करने की ज़रूरत थी, आप नहीं कर पा रहे थे क्योंकि पुरानी चीज़ों को आपने बहुत टाइटली होल्ड ऑन किया हुआ था या फिर let go नहीं कर पा रहे थे। तो ब्रॉडर लेवल के लिए ये कार्ड एंडिंग बिगनिंग की बात करता है, या तो ऐसा हो रहा है या फिर करने की ज़रूरत है।
एंड ओवरऑल ये वीक न्यूट्रल रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे कुछ भी ग्रेट नहीं हो रहा है लेकिन कुछ भी ख़राब नहीं हो रहा है। इनफैक्ट मैं कहूँगी अगर आप जो भी चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं उनको let go करते हैं, क्योंकि अगर आपने उन चीज़ों को बहुत टाइटली होल्ड ऑन किया जो आपको सर्व नहीं कर रही हैं तो ये वीक आपका ख़राब जाएगा। लेकिन अगर आप लेटिंग गो वाली एनर्जीज़ में रहेंगे, इनफैक्ट मैं कहूँगी गोइंग विद the flow वाली एनर्जीज़ में रहेंगे, ना तो किसी चीज़ को बहुत टाइटली पकड़ेंगे, ना किसी चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा एफर्ट करेंगे, तो ये वीक आपका ठीक ठाक जाएगा। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फाइव ऑफ कप्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि कुछ चीज़ें हो सकता है आपके पर्सनल फ्रंट में आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं और आप बहुत ज़्यादा उन पे फोकस कर रहे हैं। किसी चीज़ को लेकर अफसोस रह सकता है, किसी चीज़ को लेकर रिग्रेट रह सकता है, किसी चीज़ को लेकर थोड़े से मायूस हो सकते हैं। अब अगर आप इस कार्ड को बहुत क्लियरली देखें तो देखिए तीन कप ज़रूर गिरे हुए हैं, लेकिन पीछे दो कप खड़े हुए हैं, लेकिन ये जो फिगर हैं सिर्फ जो गिरा हुआ है उसी पे ही फोकस कर रहे हैं। और कुछ ऐसी ही आपकी एनर्जीज रह सकती हैं, जो चीज़ें ख़राब हैं, ख़राब इन द सेंस कि जो चीज़ें आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं, जिस चीज़ जिन चीज़ों में छोटे-मोटे इश्यूज़ हैं, मसले हैं, आप उन पे ही इतना फोकस कर रहे हैं कि जो आपको पीछे से अच्छी चीज़ें ऑफ़र हो रही हैं आप उनको मुड़कर देख ही नहीं रहे हैं। तो जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि थोड़ा सा अपनी एनर्जीज़ में शिफ्ट लाने की ज़रूरत है, थोड़ा सा अपना फोकस बदलने की ज़रूरत है। जो चीज़ें आपके हिसाब से चल रही हैं, जो चीज़ें अच्छी हैं, उन पे आप ज़्यादा अटेंशन दें। ऐसा करेंगे तो जो पीछे आपका नुकसान किसी भी लेवल पे हुआ आप उसको भी रिकवर कर पाएंगे। लेकिन अगर आप नुकसान पे ही फोकस करते रहेंगे तो जो पीछे आपकी अच्छी चीज़ें हैं उनको भी आप मिस करेंगे। तो इस चीज़ पे अगर आप अटेंशन देते हैं पर्सनल फ्रंट आपका अच्छा जाएगा, और अगर इस चीज़ पे आपने नहीं, इस चीज़ का नहीं ख्याल रखा तो फिर थोड़े परेशान हो सकते हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए नेपच्यून का कार्ड है, इसके हिसाब से all shades of blue green इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए वर्गोस आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है पेज ऑफ सोर्ड्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में माइनर इरिटेशन, माइनर फ्रस्ट्रेशन रह रही है। अब देखिए रीज़न सब वर्गोस के लिए डिफर करेगा, लेकिन ये कार्ड कहता है शायद आप ओवर लॉजिकल होकर चीज़ों को डील कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा एनालिटिकल हो रहे हैं हर चीज़ को लेकर। और देखिए आपका बेसिक नेचर भी यही होता है कि आप हर चीज़ में कमी ढूंढ रहे हैं, हर चीज़ में कुछ ना कुछ इशू रह रहा है या फिर दिख रहा है। और कहीं देखिए एक इमेच्योर एनर्जीज भी या तो आपकी तरफ से या फिर कोई इंसान है आपके वर्क फ्रंट में, उनकी तरफ से रहती हुई दिख रही हैं।
और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि किसी न्यूज़, ईमेल, मैसेज का आप वेट कर रहे थे, या तो आपको नहीं मिल रहा है और ये चीज़ आपको अपसेट कर रही है, या फिर मिल रहा है तो आपके मुताबिक नहीं है, जो आपको थोड़ा सा परेशान कर रहा है। इनफैक्ट देखिए, मैं परेशानी भी नहीं कहूँगी, एक इरिटेशन होती है ना, फ्रस्ट्रेशन सी माइनर लेवल पे वो रहती हुई दिख रही है। यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी, जो भी हो मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील करें, हार्ट और माइंड का बैलेंस रखें, ओवर लॉजिकल ना हो। और अगर कोई ऐसा इंसान है आपकी लाइफ में तो आप थोड़ा सा you know तरीके से उनके साथ डीलिंग्स करें। ऑल इन ऑल ख़राब नहीं जाता हुआ दिख रहा है, लेकिन इस तरीके के इश्यूज रह सकते हैं। और फिर से मैं कहूँगी, अगर आपने इनको मैनेज कर लिया तो इस वीक को भी आप बेहतर कर पाएंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टू ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। ये बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है। ये कार्ड कहता है कि कहीं पर्सनल फ्रंट में जो भी आप कर रहे हैं, जो भी हो रहा है, बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस महसूस करते हुए दिख रहे हैं और किसी खास इंसान का बहुत एक सपोर्ट रहता हुआ दिख रहा है। कहीं जो भी आप चाह रहे हैं उसी से रिलेटेड नेक्स्ट स्टेप्स आप प्लान करते हुए दिख रहे हैं। कैसे you know आप अपने गोल मकसद को अचीव करें उस पर फोकस करते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट में देखिए, कोई अच्छी न्यूज़, कोई अच्छी खबर भी आपको मिल सकती है। एक एंथुजियाज्म है, एक एक्साइटमेंट है, एक मोटिवेशन है, तो पर्सनल फ्रंट काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Leo साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लिब्रास आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है the hermit. और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप बहुत ज़्यादा या तो किसी चीज़ में इन्वॉल्व नहीं होना चाह रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं करना चाह रहे हैं। कभी-कभी होता है ना, हमें लगता है कि हम थोड़ा सा दूर ही रहें इन सब चीज़ों से। तो कोई ऐसी चीज़ या तो आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रही है जिससे आप खुद को डिस्टेंस करना चाह रहे हैं, या फिर हो सकता है कि प्रोफेशनल फ्रंट में कोई ख़ास एक्टिविटी नहीं हो रही है, थोड़ा सा एक जिसे कहते हैं ना पैसिव सी एनर्जीज आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रही हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में रह रहे हैं, यानी कि जो भी हो रहा है या जो भी आप अचीव करना चाहते हैं अपने प्रोफेशनल फ्रंट में, उसी को ही लेकर आप थोड़ी सी रिसर्च कर रहे हैं, थोड़ी सी और जानकारी हासिल करना चाह रहे हैं, थोड़ा सा उसी से रिलेटेड प्लानिंग करना चाह रहे हैं।
कुछ के लिए हो सकता है या तो एक अकेलापन आप महसूस कर रहे हैं या फिर चाह रहे हैं। तो कुछ भी नेगेटिव नहीं होता हुआ दिख रहा है because hermit is a very very neutral card, लेकिन कुछ भी बहुत ग्रेट भी इस वीक नहीं होता हुआ दिख रहा है। फिर से मैं कहूँगी चीज़ों को सोचते हुए, समझते हुए, इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में रहते हुए आप ज़्यादा रहते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि किसी चीज़ को लेकर एक प्रेशर, एक स्ट्रेस, एक टेंशन आप महसूस कर रहे हैं। अब ये वर्ड्स ना जैसे ही हम सुनते हैं हम परेशान हो जाते हैं और स्पेशली जब अपकमिंग वीक होता है तो हमें घबराहट भी होनी शुरू हो जाती है। बट आपने बिल्कुल भी नहीं घबराना है क्योंकि Tarot Guidance के लिए होता है और ये कार्ड आपको जो गाइडेंस दे रहा है ना, आपने उसको फॉलो करना है। तो देखिए रीज़न प्रेशर और टेंशन का सब लिब्रास के लिए डिफर करेगा, लेकिन जब आप डीप इसके पीछे जाकर जानने की कोशिश करेंगे कि भाई ये प्रेशर, ये बर्डन क्यों हो रहा है, तो आपको एहसास होगा शायद आपने बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर ली हुई हैं। आप जितना कर सकते हैं ना, आप उससे भी ज़्यादा काम करना चाह रहे हैं। जैसे रबर बैंड होता है ना, आप थोड़ा सा स्ट्रेच करते हैं ठीक रहता है, लेकिन जैसे ही ज़्यादा स्ट्रेच करते हैं वो टूट जाता है। तो हो सकता है आप अपने आप को ओवर स्ट्रेच कर रहे हैं। फिर से कहूँगी ओवर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ली हुई हैं, आप ना नहीं कह पा रहे हैं। और जैसे ही आप इन सब चीज़ों को चेक करके करेक्ट करेंगे, यानी कि आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को कम करेंगे, थोड़ा सा अपने आप को लाइट करेंगे, बहुत ही ग्रेसफुली आप लोगों को ना कहेंगे, थोड़ा सा सेल्फ लव प्रैक्टिस करेंगे, आप देखेंगे कि ये हफ्ता आपका बहुत अच्छा जाएगा। तो नटशेल में इन्हीं चीज़ों पे काम करने की ज़रूरत है। अगेन अगर इस पे काम किया ये हफ्ता अच्छा जाएगा, नहीं तो फिर आप परेशान हो सकते हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Libra साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सिक्स ऑफ कप्स। और जैसे कि इस कार्ड में आप देख पा रहे हैं, दो मासूम से बच्चे एक दूसरे से बड़ी प्यार मोहब्बत वाली बातें कर रहे हैं, पीछे एंजल्स उनको ब्लेस कर रहे हैं और नीचे देखिए फ्लावर्स भी हैं। तो कहीं ये card love, care, cooperation, supportive energies को रिप्रेजेंट करता है, कहीं बहुत एक ब्यूटीफुल रिलेशनशिप्स की भी बात करता है। और इनफैक्ट ये कार्ड पास्ट की किसी चीज़ पे फोकस करने की या पास्ट की किसी चीज़ के करंट सिचुएशन में आने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही या फिर इसके अराउंड ही एनर्जीज आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रिवॉल्व करती हुई दिख रही हैं। अब देखिए जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा।
कुछ के लिए हो सकता है अगेन पास्ट का कोई इवेंट है, कोलीग है, जॉब है या कोई भी you know situation है जिनसे आप कनेक्ट करना चाह रहे हैं, या फिर पास्ट की कोई चीज़ आपके करंट प्रोफेशनल फ्रंट में आ रही है, और जो भी हो बहुत एक लविंग, केयरिंग, सपोर्टिव, कोऑपरेटिव सा एनवायरनमेंट रहता हुआ दिख रहा है। इस वीक कहीं मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से ज़्यादा रिलेशनशिप्स या तो आपके लिए अहम रह रहे हैं या फिर आप उनको ज़्यादा अहमियत देते हुए दिख रहे हैं। ऑल इन ऑल बहुत ब्यूटीफुल एनर्जीज आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रही हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है और देखिए पेंटिकल्स कहीं मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों को रिप्रेजेंट करते हैं, तो कहीं पर्सनल फ्रंट में ये आपका फोकस एरिया रह सकता है। और एसेस नई बिगनिंग को भी, की भी बात करते हैं। आप देख पा रहे होंगे इस कार्ड में वन नंबर लिखा हुआ है और वन स्टार्टिंग का नंबर होता है, लाइक you know one से ही चीज़ें शुरू होती हैं। तो पर्सनल फ्रंट में या तो कोई चीज़ शुरू हो रही है या फिर आप करना चाह रहे हैं। अब देखिए जनरल रीडिंग है तो ये जो चीज़ शुरू हो रही है यानी कि बिगनिंग हो रही है ये सबके लिए डिफर करेगी, लेकिन कहीं बहुत ही प्रैक्टिकल रियलिस्टिक लेवल पे या तरीके से शुरू हो रही है या फिर आप करना चाह रहे हैं। ऑल इन ऑल ये वीक दोनों ही फ्रंट्स के लिए काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। अब हम पर्सनल फ्रंट की खासकर बात करें तो हो सकता है कि मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड या तो आपको गेन फ़ायदा हो रहा है या फिर कैसे हो आप उस पर फोकस कर रहे हैं और कहीं एक स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी महसूस कर रहे हैं, कहीं किसी गोल के लिए, किसी चीज़ के लिए बहुत कमिटेड या तो आप रहते हुए दिख रहे हैं या फिर आपको एक कमिटमेंट मिल रही है एंड अच्छी अपॉर्चुनिटी भी पर्सनल फ्रंट में आ सकती है। तो फिर से कहूँगी ये भी काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए मार्स प्लैनेट का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of red, maroon, rust आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए सजिटेरियस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द मैजिशियन और ये कार्ड कहीं मैजिकल एनर्जीज की बात करता है। अब देखिए ये मैं बिल्कुल भी नहीं कहूँगी कि सब सजिटेरियस के प्रोफेशनल फ्रंट में किसी तरीके का मैजिक हो रहा है, बट येस बहुत एक पॉजिटिव, बहुत एक इस तरीके की एनर्जीज रह सकती हैं। अब देखिए मैजिक क्या होता है, किसी चीज़ के लिए हमें उम्मीद ही नहीं है, हमें लगता है ये पॉसिबल ही नहीं है और वो काम हो जाता है तो हमें लगता है भाई जादू ही हो गया।
तो अगर आप लिटरल सेंस में मैजिक को ना देखें, बट आप इस तरीके से देखें कि भाई किसी चीज़ के लिए आपने उम्मीद खोई या फिर आपको लग रहा था कि भाई ये काम तो आपका बनेगा ही नहीं, या तो वो काम बन रहा है या फिर उसी से रिलेटेड एक पॉजिटिविटी रहती हुई दिख रही है। ऑल इन ऑल ये वीक प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। और इस वीक जो भी आपका गोल है, जो भी आपका मकसद है, उससे रिलेटेड आप भी कहीं एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं और बहुत ही फर्टाइल, बहुत ही कंड्यूसिव एनवायरनमेंट भी रहता हुआ दिख रहा है। तो फिर से कहूँगी, अच्छा ये वीक जाता हुआ दिख रहा है, अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हुई दिख रही हैं। आप बहुत कॉन्शियस, अवेयर भी उन अपॉर्चुनिटीज़ को लेकर होते हुए दिख रहे हैं और यस, अच्छा जाएगा, आपके काम बनते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड है। ट्रांसफॉर्मेशन के लिटरल मीनिंग को देखें तो चेंजेस की बात करता है। तो किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके के चेंजेस आपके पर्सनल फ्रंट में इस वीक रह सकते हैं। अब देखिए ये चेंजेस सबके लिए डिफ़र करेंगे, कुछ के लिए पॉजिटिव होंगे, कुछ के लिए नेगेटिव होंगे, बट मुझे ऐसे लगता है कि पॉजिटिव नेगेटिव कुछ नहीं होता है। पुरानी चीज़ें ना जब हम बहुत अटैच हो जाते हैं, उनको बहुत क्लिंग करते हैं, हमें सर्व नहीं कर रही होती हैं, फिर भी हमें उनको let go नहीं करते हैं, तो फिर हम खुद को परेशान करते हैं। एंड द मोमेंट हम इस एक्सेप्टेंस में रहते हैं कि भाई every moment everything is changing, और हम उन चेंजेस के फ्लो में जब आगे बढ़ते हैं तो यकीन मानिए हमें यूनिवर्स उसी डायरेक्शन में लेकर जाता है जो हमारे लिए अच्छा होता है और कहीं डीपर लेवल के लिए हम भी जिस चीज़ को अपनी लाइफ में चाह रहे होते हैं। प्रॉब्लम सिर्फ तब होती है जब हम you know अपने तरीके से चीज़ों को चाहना शुरू कर देते हैं और जब हमें ऐसे लगने लगता है कि बस जो अभी है ना वही बेस्ट है और ये अगर हमारे हाथ से निकल गया या ये चीज़ अगर बदल गई तो लाइफ में प्रॉब्लम होंगी। कितनी बारी वो बदलाव हमारे अच्छे के लिए होता है। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि गोइंग विद द फ्लो वाली एनर्जीज़ में रहें, एक्सेप्टेंस में रहें, जो चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं उनको let go करें, जो नई चीज़ें आने के लिए विलिंग हैं उनको आप वेलकम करें, आपका ये हफ्ता बड़ा अच्छा जाएगा। लेकिन ज़रा सा भी आप क्लिंगी हुए, आप अपने कंफर्ट जोन से अटैच हुए या पुरानी चीज़ों से आप ज़्यादा अटैच हुए तो फिर आप परेशान हो सकते हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Taurus साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन या जो भी नेचर के कलर होते हैं वो आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था सेजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए कैप्रिकॉर्न्स आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं।
तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सेवन ऑफ पेंटिकल्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में या तो एक पॉज आ रहा है या फिर आप एक पॉज ले रहे हैं। When I से पॉज मतलब बहुत कुछ हलचल नहीं हो रही है, बहुत कुछ एक्टिविटी नहीं हो रही है, या फिर आप बहुत किसी एक्टिविटी में खुद को इन्वॉल्व नहीं करना चाह रहे हैं, आप थोड़ा सा रुक के चीज़ों को समझना चाह रहे हैं। होता है ना कभी-कभी हमें लगता है कि भाई क्या हमें डिसीजन लेना चाहिए फ्यूचर के लिए, क्या चॉइसेस लेनी चाहिए। इनफैक्ट देखिए सही चीज़ ये होगी कि आप जिस भी मकाम पे हैं अपने प्रोफेशनल फ्रंट में, उससे आपका क्या नेक्स्ट स्टेप होना चाहिए, जो ग्रोथ जो प्रोग्रेस आप चाह रहे हैं उसके लिए, उसके बारे में आप सोचते हुए दिख रहे हैं और कहीं एक प्लानिंग, एक लॉन्ग टर्म गोल्स आप बनाते हुए दिख रहे हैं। हो सकता है कि कुछ कैप्रिकॉन्स को डिसीजंस और चॉइसेस लेने हैं और ये डिसीजन, ये चॉइस इतने आसान नहीं होंगे, थोड़े से डिफ़िकल्ट रहते हुए दिख रहे हैं। और इन्हीं सब चीज़ों के बारे में एक प्लानिंग करते हुए, एक you know सोच रहते हुए ज़्यादा दिख रही है। और कितनी बारी you know हम थोड़ा सा पीछे भी मुड़कर देखते हैं कि भाई पीछे जब ऐसी सिचुएशन आई थी हमने क्या किया था जिससे कि चीज़ें ठीक रही थी, क्या किया था जिससे हम परेशान हुए थे, और इन्हीं सब चीज़ों को कंसिडर करते हुए हम डिसीजन और चॉइसेस लेते हैं। तो ऑल इन ऑल बहुत न्यूट्रल ये वीक रहता हुआ दिख रहा है। कुछ भी बहुत ग्रेट नहीं हो रहा है, लेकिन कुछ भी ख़राब इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में नहीं रहता हुआ दिख रहा है। ठीक ठाक चीज़ें रह रही हैं। फिर से कहूँगी प्लानिंग, सोच ज़्यादा रहती हुई दिख रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए अवेकनिंग के कार्ड हैं। जैसे कि इस कार्ड में आप देख पा रहे हैं एक फिगर है जो पेड़ से उल्टा लटके हुए हैं। अब घबराइए नहीं, आप उल्टा नहीं लटकने वाले हैं। ये कार्ड सिंपली कहता है कि थोड़े एडजस्टमेंट्स करने पड़ेंगे, थोड़े कॉम्प्रोमाइजेस करने पड़ेंगे और जो भी चीज़ को आप डील कर रहे हैं थोड़ा सा अगर आप अपना नज़रिया बदल के चीज़ों को देखते हैं या डील करते हैं तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। बहुत सारे कैप्रिकॉन्स के लिए हो सकता है कि आप ऐसा ही कर रहे हैं, जो ऐसा नहीं कर रहे हैं उनके लिए ये कार्ड मैसेज दे रहा है कि अपना पर्सपेक्टिव, अपना नज़रिया बदल कर देखें, क्योंकि देखिए यहाँ पर उल्टा टंगने का मतलब यही है कि ऑपोजिट नज़रिए से चीज़ों को देख रहे हैं, ऑपोजिट एक you know view point से चीज़ों को समझना चाह रहे हैं। और अवेकनिंग कहीं लिटरली जागरूकता भी होने की बात करता है। हो सकता है पीछे किसी चीज़ का एहसास आपको नहीं था, किसी चीज़ की रियलाइजेशन आपको नहीं थी, आप कुछ चीज़ों को फॉर ग्रांटेड ले रहे थे या कुछ चीज़ों को लेकर बहुत श्योर हो रहे थे, और इस वीक कुछ चीज़ों को लेकर एक जागरूकता, एक एहसास, एक अवेकनिंग आपको आती हुई दिख रही है। ऑल इन ऑल देखिए ये कार्ड भी नेगेटिव नहीं है, बट ये कॉम्प्रोमाइजेज, एडजस्टमेंट्स की बात करता है। और जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ, adjustments are part and parcel of life, लेकिन आप ध्यान रखें कि इतने भी एडजस्टमेंट्स और कॉम्प्रोमाइजेज ना करें कि आप खुद को कॉम्प्रोमाइज़ करें। Otherwise again not a bad card, not a negative card, it's a neutral card अगर आप बैलेंस तरीके से चीज़ों को डील करते हैं।
मेन इस कार्ड का मतलब यही होता है कि नज़रिया बदल के चीज़ों को डील करें और समझें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Virgo साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of beige and brown इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था कैप्रिकॉर्न्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सेवन ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक आपके माइंड में बहुत कुछ चल रहा है लेकिन आप उतना कर नहीं रहे हैं या कर नहीं पा रहे हैं। अब देखिए कुछ के लिए हो सकता है कि आप ही थोड़े से आलसी हो रहे हैं या फिर आप ही थोड़ा ख्वाबों की दुनिया में रह रहे हैं, आप ही you know again मैं कहूँगी कि इमेजिनरी वर्ल्ड में रह रहे हैं, प्रैक्टिकल रियलिस्टिक नहीं हो रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि आप करना चाह रहे हैं लेकिन कर ही नहीं पा रहे हैं क्योंकि सिचुएशन सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं कि आप एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले पा रहे हैं। जो भी हो, देखिए इस कार्ड का मकसद यही होता है या मैसेज मैं कहूँगी यही होता है कि आपने अपनी डिस्ट्रैक्शंस को ख़त्म करना है, क्योंकि बहुत सारे चांसेस हैं इस वीक आप अपने गोल अपने मकसद पे भी फोकस नहीं कर पा रहे हैं। फिर से मैं कहूँगी बहुत सारी डिस्ट्रैक्शंस हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा आप अपनी डिस्ट्रैक्शंस को ख़त्म करें, अपने गोल अपने मकसद पे फोकस करें और जो भी सिचुएशन सर्कमस्टांसेस हों कोशिश करें कि बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होके अपने गोल अपने मकसद के लिए एक्शन लें। यानी कि विजन क्रिएट कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है, ख्वाब देख रहे हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन जब तक आप एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेंगे इस डायरेक्शन में तब तक आप जितने भी ब्यूटीफुल ख्वाब देख लें, जितना भी ब्यूटीफुल विजन क्रिएट करें, वो आपका रियलिटी में मैनिफेस्ट नहीं होगा। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। Otherwise again a neutral card, कुछ भी ख़राब नहीं होता हुआ दिख रहा है, लेकिन आपकी एनर्जीज बहुत ज़्यादा जगहों पे लगी हुई हैं, यानी कि कभी कुछ माइंड में आ रहा है, कभी कुछ माइंड में आ रहा है, आप एक चीज़ पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं। और जब हम ऐसी एनर्जीज में होते हैं तो एंड ऑफ द वीक में हमें लगता है कि you know कुछ कंस्ट्रक्टिव नहीं हुआ इस वीक में, इसको और अच्छे से हम यूटिलाइज कर सकते थे, हमारा टाइम एनर्जी वेस्ट हो गया। तो मोटा माटी देखिए इस वीक आपने ख्याल रखना है अपनी एनर्जी को आप फालतू की चीज़ों में ना लगाएं, आप फालतू की चीज़ों में वेस्ट ना करें। अगेन एक goal starting of the week में बनाएं और डिस्ट्रैक्ट ना हो और उसी पे ही फोकस करते हुए एक्शन इनिशिएटिव्स लेंगे तो by the end of the week आपको लगेगा कि बढ़िया गया वीक, नहीं तो आप थोड़ा सा you know मायूस इन द सेंस नॉट कि कोई चीज़ ख़राब हो रही है, बट येस कि उतना कंस्ट्रक्टिवली इस वीक को आप नहीं यूटिलाइज कर पाए।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है। ये कार्ड सेलिब्रेशन की बात करता है, रीयूनियन की बात करता है, सोशलाइज करने की बात करता है, ईटिंग ड्रिंकिंग मेरी मेकिंग की बात करता है, ज़्यादा लोगों से कनेक्ट करने की बात करता है, इंटरैक्ट करने की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके पर्सनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए छोटा मोटा कोई फंक्शन, छोटा मोटा कोई सेलिब्रेशन, रीयूनियन, गेट टुगेदर हो सकता है। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आप अपने लव्ड वंस के साथ ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है आप ज़्यादा लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा सोशलाइज कर रहे हैं। कुछ के लिए you know आपका कोई एक ख़ास इंसान है उसके साथ आप ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं। तो देखिए रिलेशनशिप्स अहम रहते हुए दिख रहे हैं और ब्रॉडर लेवल के लिए देखें ज़्यादा सोशलाइज करते हुए दिख रहे हैं। फन, मज़ा, मस्ती, eating, drinking, merry making personal front में रहते हुए दिख रही है। एंड Astrology से द मून का कार्ड है। इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है रीन्यूअल। अब रीन्यूअल के लिटरल मीनिंग को देखें तो पुरानी चीज़ के नए होने की या फिर नए सिरे से किसी पुरानी चीज़ को करने की बात करता है। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कोई पुराना इंसान जिनको आपने छोड़ा या उन्होंने आपको छोड़ा, इस वीक आप उनसे रिकनेक्ट कर रहे हैं, आप उनको ज्वाइन कर रहे हैं, वो आपको ज्वाइन कर रहे हैं, या किसी पुरानी चीज़ को आप फिर से फ्रेश कर रहे हैं या फिर नए सिरे से अगेन मैं कहूँगी चीज़ों को करना चाह रहे हैं। तो इस हिसाब से देखें किसी लेवल पे किसी तरीके से ये कार्ड एंडिंग बिगनिंग की भी बात करता है। क्योंकि ये वीकली रीडिंग है तो बहुत बड़ी कोई एंडिंग बिगनिंग नहीं रहती हुई दिख रही है, लेकिन छोटे मोटे लेवल पे किसी ना किसी तरीके से एक एंडिंग बिगनिंग भी रह सकती है। अब फिर से कहूँगी एंडिंग बिगनिंग कुछ के लिए सिंपली हो सकती है कि आप नए तरीके से काम करना चाह रहे हैं, अपने काम करने का तरीका बदलना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है नई जगह आप देख रहे हैं, देखना चाह रहे हैं या फिर ज्वाइन कर रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है किसी पुरानी चीज़ को आप रेनोवेट कर रहे हैं। तो फिर से मैं कहूँगी जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने आपको कहा, सबके लिए डिफ़र करेगा। थोड़े से एनालिटिकल हो रहे हैं, थोड़ा सा लॉजिकल हो रहे हैं और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कोई डिसीजन चॉइस ले रहे हैं। थोड़ा सा पास्ट के सर्कमस्टांसेस को भी आप कंसिडर करते हुए दिख रहे हैं। होता है ना कभी-कभी कि पीछे जब ये सिचुएशन आई थी हमने क्या किया था जिससे हमें पॉजिटिव रिजल्ट मिला था, क्या किया था जिससे हम परेशान हुए थे। तो इन सब चीज़ों को भी मद्देनज़र रखते हुए आप डिसीजन और चॉइस लेना चाह रहे हैं। अगेन अ न्यूट्रल वीक, बहुत कुछ ग्रेट नहीं हो रहा है, कुछ भी गलत नहीं हो रहा है, बट येस you know कैसे फ्रेश तरीके से चीज़ों को करें या नए तरीके से चीज़ों को स्टार्ट करें, उस पर या तो फोकस कर रहे हैं या फिर कोई फ्रेश बिगनिंग हो रही है।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि बहुत तेज़ी से, बहुत स्पीड से चीज़ें आगे बढ़ती हुई दिख रही हैं, या फिर बहुत तेज़ी से, बहुत स्पीड से आप किसी चीज़ को अचीव करना चाह रहे हैं। मैं ये भी कह सकती हूँ थोड़े से इम्पल्सिव हो रहे हैं, थोड़ी सी जल्दबाजी कर रहे हैं। अब देखिए ये कार्ड पॉजिटिव है, बट अदरवाइज़ मैं आपको कह रही हूँ कि जल्दी का काम शैतान का काम होता है। तो यस, कभी-कभी हमें इमीडिएट एक्शंस लेने पड़ते हैं, हमें थोड़ा स्पीड से चीज़ों को करना पड़ता है, which is all good, but impulsive ना हो, जल्दबाजी ना करें, बोलते हैं ना जोश में होश ना खोएं। और कुछ के लिए सिंपली हो सकता है आप ट्रैवल कर रहे हैं, ट्रैवल करना चाह रहे हैं, ट्रैवल से रिलेटेड प्लानिंग चल रही है। और कुछ के लिए हो सकता है कोई अच्छी न्यूज़, कोई अच्छी खबर आ रही है। कुछ के लिए हो सकता है अगेन या तो चीज़ें बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही हैं, आप उनके साथ अपनी स्पीड मैच करना चाह रहे हैं, या आप ही you know बहुत स्पीड से अपने गोल, अपने मकसद को अचीव करना चाह रहे हैं। All in all this is a positive card, तो अच्छा आपका पर्सनल फ्रंट रहता हुआ दिख रहा है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए कैप्रिकॉन साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।